Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हेल्दी और टेस्टी palak pulao की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। palak pulao बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक प्रेशर कुकर में तीन tbsp तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें हम कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक तेज पत्ता, एक बादीयान का फूल, एक दालचीनी, एक tsp जीरा और दस काली मिर्च। इन खड़े मसालों को कुछ सेकंड्स तक तेल में सोटे कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज और चार छोटी हरी मिर्च। तो हमने जो चार हरी मिर्च ली है उसको हमने इस तरह से सेंटर में से कट कर लिया है। और प्याज को हम तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ी सॉफ्ट ना हो जाए, यानी कि हम यहाँ पर प्याज का कलर चेंज नहीं करेंगे, बस थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि प्याज थोड़ी सॉफ्ट होने लगी है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे आलू। तो हमने दो मीडियम साइज़ के आलू को छील कर इस तरह से थोड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है। और साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे पालक। तो पालक को हमने बारीक काट लिया है, इसकी क्वांटिटी चार कप जितनी है। तो पालक और आलू को हम तेल में दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे, क्योंकि कुछ ही देर में पालक सॉफ्ट होने लगेगी। तो देखिए दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर फ्राई करने के बाद आप देख सकते हैं कि पालक थोड़ी सॉफ्ट होने लगी है और इसमें से पानी भी रिलीज़ होने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर देंगे, जैसे कि डेढ़ tsp या फिर स्वाद अनुसार नमक, एक tsp धनिया पाउडर, डेढ़ tsp लाल मिर्च पाउडर, हाफ tsp हल्दी पाउडर और हाफ tsp गरम मसाला। सूखे मसालों के साथ ही हम इसमें एक tbsp अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमने यहाँ पर मसालों को भूनते वक्त इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया, क्योंकि आपने देखा कि पालक में से पानी रिलीज़ होने लगा है। तो लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए इन मसालों को भून लेंगे। तो देखिए पालक में सारे मसाले ऐड करने के बाद हमने इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लिया है। और आप देख सकते हैं कि सारे मसालों की भुनाई अच्छे से हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो अब यहाँ पर पुलाव के लिए हम इसमें चार कप पानी ऐड कर देंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर जितनी चावल की क्वांटिटी रखी है उससे डबल क्वांटिटी में हम पानी ऐड करेंगे। तो दो कप चावल के लिए चार कप पानी हमने ऐड कर दिया।
तो पानी ऐड करने के बाद जब ये इस तरह से बॉईल होने लगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे सोक किए हुए बासमती चावल। तो हमने यहाँ पर दो कप बासमती चावल को पानी से अच्छी तरह धोकर पंद्रह मिनट के लिए भिगो दिया था और इसे अच्छे से मिला लेंगे। प्रेशर कुकर को लीड से कवर कर देंगे और हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। तो एक प्रेशर आने तक हाई फ्लेम पर और पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर हमने पुलाव को पका लिया है और गैस की फ्लेम को ऑफ करके हमने इसके प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने दिया। अब हम इसे खोल कर एक बार चेक कर लेंगे। तो देखा आपने कैसे झटपट कुछ ही मिनटों में कितनी मज़ेदार, हेल्दी और टेस्टी palak pulao बनकर तैयार हो गई। और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो इस ठंड के मौसम में Winter special palak pulao की इस रेसिपी को आप अपने घर पर जब ट्राई करेंगे तो कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।